दोस्तो आपको मेरे सामने पीली भीत जंक्सन के प्लेटफॉर्म नमबर तीन पर पीली भीत से जहांपुर पसिंजर टेन नजर आ रहे होगी हलो फ्रेंड्स मैं हूँ शैनमास और आप देख रहे हैं दी शैनमास यूटूब चैनल दोस्तो आज काफी एतियासिक दिन है पीली भीत से जहांपुर सेक्षन पर रहने वाले जात्रियों के लिए क्योंकि फाइनली आज दिनाग दो जुलाई 2022 से पीली भीत से से जहांपु बड़ी लाइन के सुरू होने जा रहे हैं तो काफी खुसी का दिन है आज इस रूट पर रहने वाले जात्रियों के लिए तो दुस्तो आप देख सकते हैं इस वक्त पिली भीत जंसन के प्रफॉन नमबर तीन पर आपको काफी जात्री नजर नहीं आ रहे होंगे क्योंकि क काफी लोग को अब इसके वारे में इन्फॉर्मेशन भी नहीं होगी और दूसरी बात यह है कि जो टेन का उद्गाटन है वो नहीं किया रहा है अगर उद्गाटन होता तो यहां पर और भी यात्री नजर आते आप सभी को तो मेरे खाल से यह पहला ऐसा रूट होगा बड आतरा वो नजर आ रहा होगा खेर कोई बात नहीं उद्गाटन हो या ना हो लेकिन कम से कम जो इस रूट पर यात्री रहते थे उनको काफी सवलियत मिल जाएगी जो कि काफी लंबे समय से वो बसों से यात्रा करने पर मुझूद थे और काफी महंगा करया भी देते थे तो टो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से यह पहला ऐसा सक्सें होगा जो पूरा अलेक्टिफाइट होने के बाद ट्रेन को संचालन्ज सुरू होने जा रहा है तो देख सकते हैं पिलीबी जंसन का सुबा का न जारा तो दोस्तों ये ट्रेन पिलीबी जंसन से डेली साथ बचकर 15 मिनि पिलीबीद से सहजापर के लिए अपनी यात्रा को सुरु करेगी तो दोस्तों पिलीबीद जंक्सन से चार रूट डायवट होते हैं जिसमें से मात्र एक रूट बचा हुआ है पिलीबीद मेलानी वाला और पिलीबीट से जहांपूर पिलीबीट बरेली पिलीबीट टनकपूर रूट पर ट्रेनिक को संचान पूरी तरीके से सुरू हो चुका है तो आने वाले समय में बहुत जल्द पिलीबीट से मलानी कभी रूट जुड़ जाएगा जो कि काफी important डूट जो मलानी वाला है वो बच्चा हुआ है दोस्तो आप देख सकते हैं प्रेटफॉर्म नमबर 3 पर पिलीबीट से जहांपूर पसेंजर टेन खड़ी हुए और प्रेटफॉर्म नमबर 2 पर पिलीबीट टनकपूर और प्रेटफॉर्म नमबर 1 पर पिलीबीट बरेली दोस्तो उम्मीद है कि आप सबी कोई वीडियो पसंद आयोगी वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए पहरा सा केमेंट किजिए